नमस्कार प्यारे बच्चो विनिंगेज टेडी पॉइंट में आप सभी का स्वागत है अच्छा बच्चो आज मैं बहुत खुश हूँ reason क्योंकि आज मैं 10th क्लास के लिए 3rd chapter करवाने जा रहा हूँ जिसका नाम है Linear Equation of Two Variables Linear Equation of Two Variables ठीक है मतलब हिंदी में क्या कहेंगे इसे रेखिक समीकरन दो चरप पदवाले ठीक है दो चरप पदवाले अच्छा बच्चो इस chapter की खास बात क्या कि इसको solve करना बहुत ही ज़्यादा interesting है इसको solve करना बहुत ही ज़्यादा interesting है इस वज़े से इसको solve करने में बहुत मज़ा आता है ठीक है और अगर ये आपको एक बार clear हो गया तो सारी बाते आपको अपने आप समझ बाने लगेंगी कि इस chapter ने आपसे demand क्या की है ठीक है अच्छा बच्छों एक बात और कहना चाहूंगा जैसे RD सरमा के अभी आपको फिलाल CBSC वाले question ठीक है CBSC वाले question और उसमें जो NCRT लिखा हुआ है वो सारे question अब अपने से cover करते चलो ठीक है क्योंकि doubt थो हम साथ-साथ लेके चलेंगे लेकिन मैंने ये सोचा है अब से कि ना अब हम लोग एक doubt class भी arrange करेंगे हफते में एक बार एक doubt class भी arrange करेंगे जिसमें आप क्या करना जैसे जब भी मेरे को doubt class लेनी होगी हफते में वो मैं कभी भी ले सकता हूँ ठीक है और बस मैं आपको announce कर दूँगा कि प्यारे बच्चों आप अपने सारे doubts मुझे send कर दीजिए तो एक दिन पहले ही बता दूँगा मैं ताकि आप लोग अपने doubt collect कर लें और वो सारे मुझे send कर दें तो उनमें से जितने भी common doubts होंगे या जो भी होंगे वो सारे के सारे doubts में यहां board बर कराऊंगा इससे होगा क्या कि हम chapter में भी आगे बढ़ते रहेंगे कर सकते हैं लेकिन बैरे बच्चो हम लोग अभी फिलाल rd शर्मसे cbsc ncrt हां बागी मैं अपनी तरफ से कुछ extra question करवाता रहूंगा बेफे कर रही है ठीक है चलिए तो आज आगे बढ़ते हम लोग एक नए chapter की तरफ जिसका नाम है लीन linear equation of two variable linear equation of two variable चलिए आगे बढ़ते हैं सभी बच्चे ncrt app डाउनलोड जरूर कर लें क्योंकि उसी में से ही पढ़ाया जाएगा आपको अगर बुक नहीं है तो और अगर बुक है तब तो बहुत अच्छी बात है ठीक है बच्चो चलिए शुरू करते हैं ठीक है शुरू करते हैं linear equation of two variable हिंदी में दो चरवाले रेखिक समी करन ठीक है बच्चो अब बहुत मज़ा आने वाला पढ़ने में बहुत मज़ा क्योंकि इतना ज़्यादा interesting chapter है इतना ज़्यादा interesting chapter है कि जब आप पढ़ोगे न तो इसके अंदर आपको खुदी feel होगा कि भई कितनी अच्छी चीज है और कितना अच्छा concept है कि हम बढ़ रहे हैं और question हमें clear हो रहा है इसमें सारा खेल प्यारे बच्चो wording का होता है words का अगर आपने उन words को समझ लिया तो आप राजा बन गए फिर तो देखिए कैसे राजा बनते हैं जरा सुनते हैं सबसे पहले chapter का नाम है उस नाम को clear करेंगे और फिर आगे बढ़ेंगे तो chapter का नाम क्या है प्यारे बच्चो देखो देखो पहले मैं English वाले के लिए भी बता रहा हूँ कि linear equation वो होता है जिसकी maximum power 1 हो जिसकी मतलब किसकी? variable की जिस variable की maximum power 1 हो उसी को कहा जाता है linear equation हिंदी में जिस बहुपद का अधिक्तम घात एक हो जिस बहुपद का अधिक्तम घात एक हो उसी को रेखिक समीकरन कहा जाता है प्यारे बच्चो क्लियर हो रहा है जिसका क्या maximum power क्या हो? 1 हो जैसे x plus 2 बराबर 0 बराबर 0 तो देखिए ये variable है एक चरपद है और इसके highest power कितनी है? 1 तो ये बन गया रेखिक समीकरन लेकिन बच्चो हमें सिर्फ रेखिक समीकरन नहीं बोला है हमें सिर्फ linear equation नहीं बोला है साथी साथ एक एक चीज और जोड़ दी गई है of two variable साथी साथ और क्या जोड़ दिया गया है? linear equation of two variable हिंदी में रेखिक समीकरण तो है लेकिन कितने चरवाले जर्वाले, यहाँ पर बच्चो 2 चरवाले का मतलब क्या है यहाँ पर बच्चो 2 चरवाले का मतलब यह है कि जब हम लोग כ oppression solve करेंगे न तो वहाँ पर हमें हर बार 2 variable नज़राएंगे दो चर नजर आएंगे, जैसे यहाँ पे x प्लस 2 बराबर 0 लिख दिया तो यह क्या है, single variable है क्यों खाली x है, लेकिन अब पता है कैसा नजर आएगा, x प्लस y बराबर 6 ऐसे ठीक है, या a प्लस b बराबर 9 इस तरीके से, या alpha minus beta बराबर 8 इस तरीके से, कुछ भी हो सकता है, कोई बड़ी बात नहीं है, कोई 0 भी हो सकता है, बहुत सारी digit हो सकती है, लेकिन 2 variable 2 variable का मतलब क्या हुआ कि आपको equation के अंदर 2 अलग अलग variable की value निकालनी होगी, जैसे इस वाले में आपको x की y की लिकालनी है, a की b की निकालनी है, alpha की beta की निकालनी है, ठीक है, तो मतलब क्या होगा, 2 variable होंगे आपके पास, और जब 2 variable है, तो 2 equation भी होंगे बच्चो, reason क्योंकि 2 variable जब भी आएंगे तो आपको 2 equation भी मिलेंगे, क्योंकि 2 variable में single equation से आप उसका अंसर नहीं निकाल सकते हैं, मेरी बात को ध्यान से सुनिये गया 2 variable में, 2 चर पदों में, आपके पास 2 समीकरन मिलेंगे, 2 equation मिलेंगे, क्योंकि आप बिना 2 equation के, उसको solve नहीं कर पाएंगे, हल नहीं कर पाएंगे और फिर उसका आंसर नहीं निकलेगा, इसलिए मैं आपको जब-जब question करवाऊंगा, इस chapter में जब भी question करवाऊंगा तो आपके सामने में हर बार 2 equation लिखूंगा क्यों? क्योंकि variable जब 2 है, तो equation भी 2 होगी, मेरी बात समझ में आरी सभी बच्चों को, अगर variable 2 है, तो equation भी 2 होगी, क्योंकि 2 equation को solve करने पर ही उन दोनो वेरियेबल का उन दोनो चरपदो का answer निकलेगा, मुझे पता है अभी थोड़ी सी दिक्कत हो रही होगी आप सभी को थोड़ा-थोड़ा, लग रहा होगा कि यर क्या पढ़ रहे हम, तोड़ा अजीव सा लग रहा है, लेकिन बच्चों सिर्फ कुछ पछण और उसके बाद ये चैप्टर आपका फेवरिट बनने वाला बेफिकर रही है, ठीक है, देखिए ठीक, इतनी बात तो समझ में आगी होगी, कि linear equation मतलब जिसके highest power 1 of two variable ऐसे, मतलब ऐसे question जिसके अंदर दो-दो variables हुपे हो वो xy भी हो सकता है, ab भी हो सकता है alpha, beta भी हो सकता है, कुछ और भी हो सकता है ठीक है, तो आप उसके लिए तो बेफिगर रही है ठीक, अब इस पर question किस परकार क्या आते है वो बताता हूँ ठीक है, एक पर question किस परकार क्या आते है वो बताते है ठीक है, जैसे मैं अभी तो फिलाल में एक question लेके देख रहा हूँ ठीक है, बाकी हम धीरे धीरे आगे बात करेंगे इस बारे में tension मतलो, ठीक है, अभी हमें सिर्फ trial लेना है तो एक trial बनाते है इसका ठीक है, अब इनके कोई coach है ठीक है, एक प्यारा बच्चा हो गया राहूल ठीक है, इनके कोई cricket coach है ठीक है, उन्होंने क्या कहा, कि एक काम करो इनसे कहा ठीक है, इनसे कहा कि भई, राहूल एक काम करो, पांच बैट ले आओ, क्या ले आओ पांच बैट ले आओ और तीन बॉल ले आओ ठीक है पांच बैट ले आओ और क्या ले आओ तीन बॉल ले आओ ठीक है तो कह रहा ठीक है सर ले आओंगा मैं पांच बैट ले आओंगा और क्या ले आओंगा तीन बॉल ले आओंगा ठीक है अच्छा अब पांच बैटल आने के लिए बोला और एक काम करते हैं इसको हम कर लेते हैं ऐसा करते हैं चार ठीक है हाँ चार बॉल कर लेते हैं ठीक है अब उन्होंने क्या बोला कि प्यारे बच्चे आप पांच बैटल आईए और क्या ले आईए चार बॉल ले आईए और उ गए पांच बैट और चार बॉल चौदा सो रुपे में खरीद के ले आये और सर को बोल दिया कि सर मैंने चौदा सो रुपे में पांच बैट और चार बॉल खरीद के ले आया उन्होंने का चलो भई बहुत अच्छी बात है अब उन्होंने का कि एक काम करो दुबारा जाओ दुबारा जाओ, और बैट और बाल की जुरुत पड़ गई, लेकिन अब की बार क्या करना, उन्होंने बोला, अब की बार क्या करना, अब की बार क्या करना कि तीन बैट लेना, ठीक है, तीन बैट लेना, और दस बाल लेना, ठीक है, अब की बार क्या करना, तीन बैट लेना और 10 बोल लेना लेकिन अब की बार मैं आपको पैसे 16-100 रुपे दे रहा हूँ अब की बार मैं आपको पैसे कितने रुपे दे रहा हूँ 16-100 रुपे दे रहा हूँ अब देखो यहां पे क्या बना बैट उसको चाहिए 5 बोल उसको चाहिए 4 और पैसे कितने खथम करने हैś 14 erot लेकिन जब दूसरी बार वो लड़का गया रहुल तो अब की बार उसको तीन बैट लेने है 10 वॉल लेने है और उसको पैसे कितने खथम करने है उसको पैसे खथम करने है बच्चो 1600 रूपे तो बताईए एक सिंगल बैट की कीमत क्या है और एक सिंगल बॉल की कीमत क्या है तो ऐसा कुछ आपके सामने आएगा कोशन आपके सामने इस परकार के कुछ कोशन आएगे मेरी बास समझ रहे हो ठीक है तो इस परकार के बहुत सारे कोशन बनाए जा सकते है बस मैंने आपके सामने एक छोटा सा ट्राइल लिया कि हाँ जी कोच ने राहुल को कहा 14.00 रुपे लो भाई और मुझे 5 बैट और 4 बॉल लाके दो भाई साब ने लाके दे दिये ठीक लेकिन जब वापस आए तो उन्होंने अब बोला कि एक काम करो बच्चे आप फिर से जाओ लेकिन अब की बार 3 बैट और 10 बॉल ले आओ और उसको पैसे कितने दिये 16.00 रुपे ठीक है तो अब ये हो गया तो अब आपको बताना है कि उन्होंने एक बैट कितने रुपे का और एक बॉल कितने रुपे का खरीदा तो कितना easy है समझ रहो कितना easy है बस यह है कि इसको solve करना आना चाहिए अब समस्य यही है ठीक तो पहले हम लोग बच्चो equation के अंदर ये पता करते हैं कि आखिरकार equation होती क्या है equation solve कैसे की जाती है equation के बारे में detailing क्या करते है तो एक बार अगर आपको equation समझ में आ गई तो आप equation बनाना भी सीख जाएंगे तो पहले मैं equation के बारे में बता रहा हूँ फिर मैं आपको equation बनाना जिखाऊंगा कि आखिरकार equation बनाते कैसे है मेरी बास समझ आ रही है सभी बच्चों को तो चलिए हम लोग एक काम करते हैं सुरू करते हैं कि आखिरकार linear equation of two variable में दो चरवाले रेखिक समी करण में क्या क्या possibilities हो सकती है ठीक है तो यहां से आपका chapter सुरू होता है तो लीजिए सुरू करते है ठीक है यह बस मैंने आपको क्या समझा है कि किस तरह के question बन सकते है ठीक है इसका बाकि किसी चीश से relation नहीं है अब ज़र ध्यान से देखिए याद रखिएगा दो line में दो line ठीक है क्योंकि बच्चो linear equation of two variable है तो मैंने आपको अभी क्या बताया कि अगर बच्चो variable 2 है तो equation भी कितनी होगी 2 होगी मेरी बात को ध्यान से सुनिएगा अब यहाँ से आपका chapter सुरू हो रहा है मैं यहाँ से समझाना सुरू कर रहा हूँ आपको linear equation of two variable दो चर वाले रेखिक समझे करने कितने चर हैं बच्चो 2 variable कितने है 2 तो मेरे बच्चो आपको ध्यान से यह बात ध्यान रखनी है कि अगर variable चर 2 है तो आपके पास equation भी कितनी होगी 2 equation भी कितनी होगी 2 और जब equation 2 होगी तो line भी कितनी होगी 2 इस बात को ध्यान से देखिए अगर variable 2 है अगर variable 2 है तो two equation होगी ठीक है और अगर equation two है तो line भी कितनी होगी line भी two होगी ध्यान लखना हिंदी में बताओ मैं अगर अगर दो चर पद है तो दो समीकरण भी होगे और अगर दो समीकरण है तो बच्चो दो line भी होगी दो रेखाएं भी होगी इस बात को ध्यान से समझेगा आप सभी क्या बोला मैंने आपसे कि प्यारे बच्चो अगर दो variable है दो चर है तो दो समीकरण भी होगे और अगर दो समीकरण है तो दो line भी होगी इसका मतलब आप क्या समझे इसका मतलब आप ये समझे कि इस chapter में हर बार आपको कितने line दी जाएंगी दो line दी जाएंगी जब दो line दी जाएंगी तो हर बार कितनी equation दी जाएगी हर बार दो equation दी जाएगी और जब हर बार दो equation दी जारी है तो chapter का नाम क्या बन रहा है two variable दो चर पल्ले पड़ गई बात कि अगर दो variable होंगे दो चरपद होंगे तो दो equation होंगी दो equation होंगी तो दो line भी होंगी मतलब इस chapter के अंदर हर बार दो line दो equation और दो variable मिलेंगी ही मिलेंगी दो चरपद, दो समीकरण और दो रिखाएं हर बार इस chapter में मिलेंगी ही मिलेंगी तो इस बात को अपने दिमाग में अच्छे से बिठा लो कि इस चेप्टर में हर बार हमें दो लाइन, दो एक्वेशन और दो चर्पत के लिए सॉल्व कर रहे हैं तो चलिए, सुरू करते हैं ठीक है, इसको उतार लीजिए, ठीक है, वीडियो बोस करके उतार ये, फिर मैं आगे बढ़ता हूँ ठीक है, चलिए, नोट कर लिया होगा, अब देखिए अब ज़र ध्यान से सुनिएगा एक बात, बड़े प्यार से यहां तक तो हमने सीख लिया, कि दो लाइन होंगी, दो एक्वेशन होंगी, और दो क्या होंगे, वैरियेबल तो अब बच्चों ये बात आती है, कि वो दो लाइने, जो होंगी, वो किस किस तरह की होंगी अगर हमारे पास दो लाइने होंगी तो हम उनको किन तरीके से जोड सकते हैं तो बच्चों याद रखना दो लाइनों को हम लोग तीन तरीके से ही जोड सकते हैं हाँ, एक चौथा तरीका भी है लेकिन वो आप इलेवन्थ किलास में सीखोगे अभी फिलाल आपको तीन तरीके सिखा रहा हूँ ठीक है, तीन तरीके कौन से हैं ध्यान से देखिए ठीक है, हम दो लाइनों को ऐसी दो लाइनों को हम तीन तरीके से अरेंज कर सकते हैं तरीका नमबर पहला इंटरसेक्षन मतलब intersection lines या intersected lines intersected lines हिंदी में प्रती छेदी प्रती छेदी रेखाएं मतलब क्या कहना चाहता हूँ बच्चों मैं कोई भी दो लाइने आपस में कुछ ऐसा वहवार रखती है एक दूसरे को किसी एक पॉइंट पे काटती ही है कभी कभी ऐसा होता है कि दो लाइने एक दूसरे को एक ही पॉइंट पे काट सकती है क्या दो लाइने कभी आपस में दो जगह पे काट सकती है कभी नहीं काट सकती ठीक है एक ही जगह पे काट सकती है कोई भी दो लाइने मेरी बास समझ मारी है सभी को ये दो लाइने जो होती है प्यारे बच्छो वो एक साथ एक ही जगह पे एक बार ही काट सकती है जैसे ये दो लाइने ठीक है आप आप इसको कैसे भी अरेंज कर रहो जैसे एक बार इधर से किया तो एक बार इधर से किया देखो कितनी बार कट रही है एक बार ठीक है अब ये दूसरी लाइन मालनों मैंने ऐसे गुजार दी तो कितनी बार कट रहा एक बार तो हमेशा दो लाइन प्यारे बच्चो एक पॉइंट पे एक ही बार कटेगा ठीक है तो ये दो लाइने हो गई ठीक और इन दोनों लाइनों पे क्या हुआ एक ही जगा पे कटा अब मेरी बात तो को ध्यान से सुनते चलना क्योंकि आपका बेसिक है अच्छा ये लाइन अलग है इसको मान लिया मैंने L1 ये लाइन अलग है तो इसको मैंने मान लिया L2 मेरी बात को ध्यान से सुनना भी पहले ठीक, क्योंकि यह line अलग है, इसको माना l1 यह line अलग है, इसको माना l2 यह line अलग है, इसको l1, इसको l2 अब बच्चो, जब line अलग अलग है तो उसकी equation भी अलग-अलग होगी? होगी की नहीं होगी? सही बात है? अच्छा, अब मैं मान के चलता हूँ कि जो हमारा L1 line है उसकी equation मान ली मैंने A1X प्लस B1Y प्लस C1 बराबर 0 ठीक है? देखो है ना 2 variable X और Y और linear भी है क्यों? क्योंकि दोनों के highest power 1 अच्छा L2 line की equation मैंने मान ली A2X प्लस B2Y प्लस C2 बराबर 0 ये मैंने L2 line की equation मान ली ध्यान से सुनिएगा अब बूच रहें कि भाईया ये A1, B1, C1 क्या है? या A2, B2, C2 क्या है? तो प्यारे बच्चो ये ना अलग-अलग number है क्योंकि जब आपको equation दिखाई दी जाएंगी तो वहाँ पे number लिखे होंगे तो number को represent करके दिखाणों में A1, B1, C1 A2, B2, C2 अच्छा, अभी हम case कौन सा पढ़ रहे हैं? हम case पढ़ रहे हैं intersected line प्रती छेदी रेखाएं मतलब क्या? कि हमेशा जब भी दो line एक point पे cut करें तो इनके कुछ इस प्रकार के case बनते हैं कैसे case? हमेशा जब भी ध्यान रखिएगा फिर से बता रहा हूँ हमेशा जब भी दो line एक point पे cut करे जब भी दो line एक point पे cut करे तो उनका आपस में relation ऐसा होता है कैसा? कि A1 upon में A2 बराबर नहीं होता है B1 upon में B2 यह देख लो अगर इस तरह की equation आपको मिल जाए तो आपको यह पता लगाना है कि क्या हमें भाई यह line परती छेदी दे रखी हैं? जैसे एक example लेते हैं जैसे माल लीजिए मैंने ले लिया 3X प्लस 2Y ठीक है? 3X प्लस 2Y और इस इक्वल टू 13 ठीक है? और अब मैंने लिया 4X प्लस 4X प्लस 5Y ठीक है? 4X प्लस 5Y यह क्या बन जाएगा? यह आजाएगा 22 ठीक है जी? यह आजाएगा 22 ठीक तो यह equation आ गए आपको ना मैंने 2 equation दी है कौन सी equation? 2 linear equation दी है और वो भी कैसी वाली? 2 variable वाली एक्जामपल लिया मैंने अपनी तरफ से अब मैं आप से पूछ रहा हूँ बताओ इन दोनों लाइनों के बीच में कैसा relation है? इन दोनों लाइनों के बीच में कैसा संबंध है? बताओ तो आप कहोगे सर एक मिनट का खेल है और वो एक मिनट का खेल क्या है? आपने इसको equation first माना आपने इसको equation second माना फर्स्ट equation में ये कौन है? A1 ये कौन है? B1 ये कौन है? C1 ये कौन है? A2 ये कौन है? B2 अच्छा कुछ बच्चों के लग रहा होगा कि सर आपने C1, C2 इधर रखा है तो इसको भी उठा के इधर ले आओ तो बच्चों ले भी आओ कि कोई फर्क नहीं पड़ेगा ठीक है? या तो दोनों ही उधर हो या तो दोनों इधर हो तो कोई फर्क नहीं पड़ता अगर एक इधर, एक उधर होगा तो फर्क पड़ता है तब हम उसको आगे बीचे करेंगे ठीक है? अच्छा अब देखो मैंने क्या सिखा है? कि भई A1 अपॉन A2 अगर बराबर नहीं है B1 अपॉन B2 के तो इसका मतलब क्या होगा? वो लाइन कैसी होगी? इंटरसेक्ट तो चलो देखते हैं हां जी A1 अपॉन में A2 बराबर B1 अपॉन में B2 यह हम चेक कर रहे हैं ठीक है? तो A1 कितना है 3 A2 कितना है 4 B1 कितना है 2 B2 कितना है 5 तो क्या यह दोनों 3 बटा 4 बराबर कभी 2 बटा 5 के हो सकते हैं? नहीं हो सकते हैं इसका मतलब क्या हुआ? कि यह दोनों लाइन आपस में क्या कर रही है? इंटरसेक्ट कर रही है आपस में क्या कर रही है? इंटरसेक्ट कर रही है परती छेदी कर रही है तो बच्चो ध्यान रखे कि जब भी इस तरह की equation दी गई हो और आप से पूछा गया हो कि बताईए इनमें relation कैसा है इनके बीच में संबंध कैसा है तो अब तुरंत इसे चेक करेंगे A1 upon A2 बराबर B1 upon B2 अगर ये बराबर होते हैं तो हम आगे case पढ़ेंगे भी और अगर बराबर नहीं आते हैं तो इसका मतलब ये दोनों लाइने आपस में कैसी हैं? intersect हैं ध्यान रखेगा बच्चो और ये बात याद रखेगा कि जब भी दो लाइने आपस में intersect करती हैं तो कितने point पे काटती हैं? एक point पे इसलिए इसका answer होता है only one solution only one solution और हिंदी में केवल एक हल हिंदी वालों को इंगलिस वालों को एक चीज और लिखके दी जाती है unique solution क्या दीखे जाती है? unique solution तो चाहो आप unique solution लिख लो चाहे आप only one solution लिख लो बात एक ही है only one solution का मतलब क्या है HERE? only one solution का मतलब यह है कि x की value कोई एक fix value होगी और y की value कोई एक fix value होगी मतलब अपनी अपनी एक fix value होती है इसलिए यहाँ पे क्या दिया जाता answer unique solution या only one solution या केवल एक हल तो याद रखिएगा बच्चो जब दो लाइने एक पॉइंट पे काटती हैं तो उनका आंसर भी क्या आता है एक पर्टिकुलर नमबर आता है वो कुछ भी हो सकता है दो चार पांच दस ठीक है पंदरा कुछ भी हो सकता है तो इस परकार से बच्चो हमने ये सीखा कि जब द पॉन में B2 और इसी वज़े से उनका आंसर क्या होता है केवल एक हल only one solution ठीक है तो जल्दी से नोट कीजिए फिर हम दूसरे टाइप पर चलते हैं तो आईए वच्चो एक एक जामपल और लेते हैं और समझते हैं जो हम लोगों ने ये intersected line का पड़ा था ठीक है अच्छा अब देखिए आपके सामने फिर से ये एक equation दी गई है और दूसरी equation दी गई है तो मैंने आपको क्या बताया था linear equation तो हाँ जी linear equation है रेक एक समीकरन है two variable हाँ जी two variable है दो चर वाले दो चर वाले है ठीक है तो चलिए solve करते हैं अब मैंने क्या बताया था इस first equation को इसको मानो a1 इसको मानो b1 इसको मानो c1 यही है न बच्चो अच्छा इसको second equation वाले को मानते है a2 इसको मानते है b2 इसको मानते है c2 यही बात है अच्छा अब मैंने क्या बताया था कि इनके बीच में relation चेक करना है संबद्द चेक करना है तो कैसे करेंगे बच्चो हम चेक करेंगे a1 upon me A2 बराबर है B1 upon me B2 यह हम चेक कर रहे हैं कि बराबर है भी या नहीं ठीक है तो चलिए A1 कितना है 3 A2 कितना है 2 B1 कितना है 6 B2 कितना है 4 अब कुछ बच्चे क्या करते हैं यहीं पर देख लेते हैं और केते अच्छा यहाँ 6 यहाँ 6 यहाँ 4 है अच्छा बराबर नहीं है ऐसे अगकोशन कर लेते हैं गलत तो प्यारे बच्चो ऐसी गल्ती बिल्कुल भी मत करना क्या नहीं करना अगर बच्चो कोई चीज आपस में कैंसल आउट हो रही हो कट रही हो तो बच्चों से काटो जैसे टू थ्री जा और टू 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 जब फोर अब देखो दोनों बराबर आए की नहीं आए आ गए ना तो जब बच्चो दोनों बराबर आ गए हैं तो क्या अब ये इंटरसेक्टिड लाइन होगा मुझे बता दो क्या ये अब इंटरसेक्टिड लाइन होगा नहीं होगा और जब ये इंटरसेक्टिड लाइन है ही नहीं तो इसका मतलब क्या हुआ बच्चों अगर ये इंटरसेक्टिड लाइन है ही नहीं तो इसका मतलब क्या हुआ कि इस line को हम लोग unique solution, only one solution, केवल एक हलवाला नहीं बोल सकते हैं, अब जब एक हलवाला नहीं बोल सकते हैं, तो क्या बोलेंगे, तो अभी बस लीजिए, दो मिन्टे में बता दूँगा, बस इतना ध्यान रखिए, कि intersected line के लिए क्या case होता है, intersected line के लिए case होता है, a1 upon me a2 बराबर नहीं है, b1 upon me b2, अगर बराबर आ जाता है, तो आगे solve करेंगे, ठीक है, कैसे करेंगे अभी मैं बताऊंगा, फिलाल, intersected line की पहचान आपको पता चल चुकी है, a1 upon me a2 बराबर नहीं है, b1 upon me b2, ठीक है, तो इसको note कर लीजिए, और लिख दीजिए आपे, कि यह intersected नहीं है, है ना, this is not, यह ऐसे लिख दीजिए, they are not intersected line, intersected lines, यह प्रतिछेदी रेखाएं नहीं है, रेखाएं नहीं है, ठीक है बच्चो, इस तरीके तर, यह प्रतिछेदी रेखाएं नहीं है, ठीक है, वीडियो पॉस्ट करके, इसे note कीजिए, ठीक है, फिर आगे बढ़ते हैं, चलिए, इधर उतार लिए होगा, अच्छा, अब intersected line के बाद, second case आता है, second case आता है, क्या, ध्यान से देखिए, second case आता है यह, coincident lines, क्या बोलते हैं हिंदी में, संपाती रेखाएं, संपाती रेखाएं, ध्यान से सुनिए, coincident line, इनका क्या होता है बच्छो, यह होता है, संपाती रेखाएं, संपाती क्या होती हैं बच्छो, ठीक है, coincident क्या होती हैं ध्यान से सुनिएगा, मतलब, एक, यानि दोनों line, दो ऐसी line जो एक के उपर बिलकुल एक बैठ जाएं, ठीक है, बैठ जाएं का मतलब क्या, कि जो answer इस वाले के variable में आ रहा है, वही same answer इस वा समान लीजिए, इसके x का और इसके y का answer दो है, तो जो दूसरी line है न, उसके भी x का answer दो है और उसके भी y का answer दो है, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि दोनों line है कैसी बैठी हुई है, एक के उपर एक बैठी हुई है, एक के उपर एक, coincident, coincident का मतलब क्या, कि दोनों, को all, both आ गया दोनों, ठीक है को मतलब हो गया बोत, और incident मतलब एक के उपर एक, मतलब जिस axis पर ये लाई कर रहा है उसी axis पर ये भी लाई कर रहा है मैंने क्या समझाया, कि अगर इस line के x की value दो और इस line के y की value दो है, तो इस line के x की value भी दो होगी और इस वाले y की value भी दो होगी, तो मतलब क्या हुआ हमने देखा कि दोनों की value बिल्कुल कैसी है, सेम है तो ऐसी situation में क्या होता है बच्चो कि इनको कहा जाता है co-incident line हिंदी में समपाती रेखाएं मतलब क्या बच्चो, कि एक line के उपर एक line के उपर इसी के उपर ये दूसरी line ये दूसरी line पल्ले पढ़ रही बात क्या बताना चाह रहों मैं ध्यान से सुनिएगा ठीक है, ध्यान से सुनिएगा मैंने क्या बताया क्या बताया मैंने कि भई एक line के उपर ही ऐसे ये दूसरी line तो इस line को कहा जाता है बच्चो co-incident line क्या कहा जाता है co-incident line ये वाला हो गया L1 जबकि ये वाला क्या हो गया L2 ये क्या हो गया L2 ठीक है अब मैंने क्या बताया L1 की equation माल लो क्या होगी A1X B1Y C1 बराबर 0 और L2 की क्या माल लोगे A2X B2Y प्लस C2 बराबर 0 अच्छा अब हम co-incident line को पहचाने कैसे समपाती रेखाओं को पहचाने कैसे तो मैंने क्या बताया कि भई co-incident line वो होती है समपाती रेखाएं वो होती है जिनके हर case में value क्या होती है same जिनके हर case में value क्या होती है same यानि आप जितना मरजीश को solve कर लो हर बार answer same ही आएगा चाया आप दो बार solve करो दस बार, बीस बार equation में कोई नया change कर दो तब भी इसका answer क्या रहेगा fix रहेगा और बार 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 वही बनता चला जाएगा तो जड़ा देखिए कि हम समपाती रेखाओं को coincident lines को कैसे पहचानते हैं तो भाई, जैसे मैंने intersected line की पहचान क्या बताई थी A1 upon me A2 बराबर नहीं है B1 upon me B2 लेकिन प्यारे बच्चो coincident line की पहचान होती है A1 upon me A2 बराबर B1 upon me B2 बराबर C1 upon me C2 मतलब इसमें तीनो के तीनो आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं तीनो के तीनो आपस में क्या होते हैं? बराबर होते हैं और उसी को कहा जाता है coincident lines यानि A1 upon me A2 बराबर है B1 upon me B2 बराबर है C1 upon me C2 मतलब बच्चो मैंने आपको ये case बढ़ा दिया कि आखिरकार co-incident lines को समपाती रेखाओं को कैसे पहचानते हैं जैसे इसी question को दुबारा से देखिए इसी question को दुबारा से देखिए ठीक है? दुबारा से देखो हाँ जी बच्चो आपके सामने एक question लिखा हुआ है मैंने इसमें A1, B1, C1, A2, B2, C2 सब लिख दिया अब क्या करेंगे? पहले हम A1 upon में A2 बराबर B1 upon में B2 को solve करते हैं चलो करो A1 कितना है? 3 A2 कितना है? 2 B1 कितना है? 6 B2 कितना है? 4 यह कट रहा है? काटो 3, 2 तो देखो 3 by 2 बराबर 3 by 2 इसका मतलब क्या हुआ? कि A1 upon में A2 बराबर आ चुका है किसके? B1 upon B2 के कोई बात नहीं जी? अच्छा, अब हमने देखो, अगर यह बराबर नहीं आता तब तो direct answer हम क्या लिखते? Intersected लेकिन प्यारे बच्चों, यह तो बराबर आ गया यह तो क्या आ गया? बराबर आ गया तो जब बराबर आ जाते हैं तो हम आगे बढ़ते हैं जब बराबर आ जाता है तो हम क्या करते हैं? आगे बढ़ते हैं अगर बराबर नहीं आया तो लिखतो intersected और अगर बराबर आ गया, तो हम आगे बढ़ेंगे, कहां आगे बढ़ेंगे, A1 अपउन A2 बराबर B1 अपउन B2 कर दिया, तो अब किसकी बारी है, B1 अपउन B2 बराबर C1 अपउन C2, तो B1 कितना है, B1 है आपका 6, B2 कितना है, 4, C1 कितना है, 18, C2 कितना है, 12, थेक है, तो देखो, 3, हंजी, 2, 3 ज़ा 6, और 2, 2 ज़ा 4, 6, 3 ज़ा 18, 6, 2 ज़ा 12, तो देखो, 3 by 2, बराबर 3 by 2, तो इसका मतलब क्या हुआ, कि B1 upon me B2, बराबर C1 upon me C2, तो देखो, ये भी 3 बटा दो, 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 तो इसको first, sorry, first second तो वान चुके हो इसको third और इसको fourth so by third and fourth तीसरे और चौथे के द्वारा हम क्या देख रहे हैं हमने ये देखा कि A1 upon me A2 बराबर है B1 upon me B2 और बराबर है C1 upon me C2 और प्यारे बच्चो जब ये तीनों अपसमें बराबर होता है तो वो line कौन सी होती है Coincident यानि कि Sampati होती है और बच्चो याद रखना कि जब भी रेखाएं Sampati होंगी Coincident होंगी तो उसके solution कैसे होंगे उसके होंगे کیا बच्चो जल्दी बोलो उसके बोलो क्या होंगे उसके होंगे many solutions उसके क्या होंगे many solutions हिंदी में अनेक हल क्या होगा बच्चो अनेक हल तो याद रखना समपाती रेखाऊं को जितनी बार भी solve करोगे हर बार answer क्या होगा आता चला जाएगा और वही same value आती चली जाएगी तो इसलिए इसको लिखा जाता है many solutions, अनेक हल तो अगर आप से कोई पूछे कि coincident lines का संपाती रेखाएं का answer क्या होगा तो आप लिखेंगे many solutions क्या लिखेंगे? many solutions, हिंदी में अनेक हल कोई दिक्कत किसी बच्चे को? नहीं, फटा फट note कर लीजे फिर आगे बढ़ते हैं जल्दी note कर लीजे, तो बच्चो अब आगे बढ़ते हैं, हमने दो line है पढ़ ली बच्चो, पहला हमने case क्या पढ़ा हमने? intersected lines दूसरा case क्या पढ़ा हमने? बताईए, coincident line और तीसरा case क्या है बच्चो? तीसरा क्या होता है? आप अच्छे जानते हों, बच्च्पन से पढ़ते हैं पढ़ते हैं हो, parallel lines क्या होता है? parallel lines हिंदी में समानतर रेखाएं और साइद मुझे इतना तो पता है कि किसी भी बच्चे को ये doubt तो होगा नहीं कि parallel line क्या होती है और अगर फिर भी नहीं पता तो मैं आपको बताता हूँ, parallel line वो होती है बच्चो, ऐसी दो line जो आपस में जाके कभी meet ही नहों, मतलब इन दो line को अगर मैं आगे बढ़ाता चला जाओं, तो ये आपस में कभी भी नहीं मिलेंगी ठीक है, तो उन्हीं को कहा जाता है समान तर रेखाएं parallel line, जैसे ये line हो गई ठीक है, और इसी के parallel, देखो मैंने उपर नीचे बना दिया होगा थोड़ा ठीक है, तो समझ जाना आप कोई scale से तो हम करनी दे ठीक है, तो ये हो गई हमारी parallel lines, ये क्या हो गई हमारी parallel lines, और आप अच्छे जानतों, ये L1 है ये L2 है, L1 नाम मैंने equation में क्या लिया, A1X B1Y plus C1 बराबर 0 और L2 equation मैंने क्या ले लिया A2X B2I plus C2 बराबर 0, कोई दिक्कत किसी बच्चे को, कोई भी समस्या, नई अच्छा अब मैंने क्या बात की थी आप से, कि जब दो line आपस में parallel हो तो parallel lineों को पहचानने का क्या भई तरीका होता है तो देखो, सबसे पहले याद करो Intersected line की पहचान क्या थी A1 upon A2 बराबर नहीं है B1 upon B2 अच्छा, संपाती रेखाएं Coincident line, इनकी पहचान क्या थी A1 upon A2 बराबर B1 upon B2 बराबर C1 upon C2 अच्छा, अब इसकी पहचान क्या है, तो इसकी पहचान है बच्चो A1 upon A2 बराबर B1 upon B2 लेकिन बराबर नहीं है C1 upon C2 कोई भी समस्या किसी के लिए बताईए कोई भी समस्या, नहीं अब हम क्या करेंगे अब हम यहाँ पर एक example लेंगे ताकि हमारा doubt क्लियर हो जाए अच्छा, अब एक बात और बताना चाहूँगा अच्छा बच्चो एक बात बताओ जब दो लाइने मैंने आपको बताया, जब दो लाइने एक point पे काट रही थी एक single point पे काट रही थी तो उनकी value कैसी थी? Only one solution, unique solution मतला अपने आप में एक fixed value और जब एक के उपर एक थी तो solution कैसा था? Many solution लेकिन बच्चो, क्या अब ये line कहीं पे भी एक दूसरे को काट रही है? नहीं काट रही तो जब ये line आपस में एक दूसरे को काट ही नहीं रही तो क्या इनका कोई भी solution होगा? नहीं होगा simple तो इसका answer क्या बनेगा बच्चो? No solution हिंदी में क्या? कोई हल नहीं कोई हल नहीं यानि बच्चो, parallel line का कभी भी कोई solution नहीं होता है parallel line का कभी भी कोई solution, कोई हल नहीं होता ठीक है? तो जलिए मैं एक example लेता हूँ जैसे माल लीजिए मैं आपके सामने example लेने जा रहा हूँ तो बच्चो लीजिए मैंने आपके सामने ये equation लिखी है ठीक है? अच्छा, अब इस equation में हमें क्या पता करना है? ये equation first है न प्यारे बच्चो? और ये equation second ठीक है? तो first equation मतलब A1 कितना हुआ? 3 B1 कितना हुआ? 4 और C1 कितना हुआ? 10 अब इसमें देखेंगे A2 कितना है? 6 B2 कितना है? C2 कितना है? 22 ये ये न बच्चो? अब देखें क्या करेंगे अब? अब हम solve करेंगे तो सबसे पहले Now सबसे पहले A1 upon में A2 बराबर है B1 upon में B2 चले चेक करते है A1 3 A2 6 B1 4 B2 8 3 A कम 3 3 दो नी 6 यानि 3 वन जा 3 3 तू जा 6 4 वन जा 4 4 तू जा 8 तो देखो ये B1 by 2 ये B1 by 2 इसका मतलब क्या हुआ? कि A1 upon में A2 A1 upon में A2 बराबर है B1 upon में B2 चलिए अब आगे बढ़ेंगे हम अब आगे बढ़ेंगे नाओ अब किसकी बारी? जब A1 upon में A2 बराबर B1 upon में B2 आ गया है तो अब हम लेंगे B1 upon में B2 बराबर C1 upon में C2 चलो तो हाँ जी B1 कितना है? 4 B2 8 C1 10 C2 22 काटेंगे 1 काटेंगे 2 2 से काटेंगे 5 2 से काटेंगे 11 अरे भाई ये तो 1 बटा 2 बराबर 5 बटा 11 आ गया तो क्या ये आपस में कभी बराबर हो सकते है? नहीं तो इसका मतलब क्या हुआ? कि B1 upon में B2 बराबर नहीं है C1 upon में C2 और प्यारे बच्चो और 4 के दुआरा हम क्या देख रहे हैं? हमने ये देखा कि भाई A1 upon में A2 बराबर B1 upon में B2 तो है लेकिन B1 upon में B2 बराबर नहीं है C1 upon में C2 बराबर नहीं है C1 upon में C2 तो बच्चो इससे हमें क्या पता चलता है? इसे हमें ये पता चलता है कि जब A1 upon में A2 बराबर है B1 upon में B2 लेकिन बराबर नहीं है C1 upon में C2 तो इसका मतलब ये line कैसी है ये line प्यारे बच्चो parallel है, समानतर है और बच्चो, समानतर रेखाओं में क्या होता है No solution, कोई हल नहीं इनके बीच में कैसा relation है parallel line है और इनका solution क्या है No solution, कोई solution नहीं क्यों? क्योंकि जब दो line एक दूसरे को काटेंगी ही नहीं, तो उनका कोई solution होगा भी नहीं ठीक है, तो प्यारे बच्चो आपको ये करने के लिए दिया गया है ठीक है आप सभी बच्चे NCRT NCRT का 3.2 करके लेकर आएंगे, आप पूछो के 3.1 क्यों नहीं, तो प्यारे बच्चो उसका समय आएगा, पहले आप 3.2 कीजिए ठीक है, तो 3.2 में आप लोगों को ये solve करना है, ठीक है, मैं बता दूँ कितने question number से, ये भी देख लीजिए अच्छा, ठीक तो ये आपको करना है बच्चो नोट करो, फिर मैं बताता हूँ पहले नोट करो आप नोट कीजिए जल्दी से फटावर नोट कीजिए वीडियो पास्ट करके नोट कीजिए, कर लिया? चलो वीडियो पास्ट करके नोट कर लिया होगा अब तक आपने, अब देखो मैं बता देता हूँ 3.2 में, आप लोग 3.2 में question number 3 से लेके 10 तक कीजिए 3 से भी नहीं, 4 से 3 या 4 जो भी है, ठीक है? यहाँ से कीजिए, ठीक है? 4 से लेके 10 तक, सारे करिए उसके अंदर छोटे-छोटे parts भी होंगे, वो सारे करने, तो यह करने है, बच्छे, आपको 3.2 में ठीक है? चलिए, तो आज की glass, यहीं खतम करते हैं फिर 3.2 के question आप खुद करके देखो, गलत है, सही है, कोई बात नहीं, एक ए question मैं बोड़ पे कल खुद यानि next class में मैं खुदी कराऊंगा, ठीक है? तो आपको tension लेनी जूरुत नहीं है और मैंने जैसा कि आपको बताया कि आप हम doubt class का एक session चलाएंगे ठीक है? हर हफते एक doubt class रखेंगे, मैं अपने आप announce करूंगा कि आपको कब वो doubt एक collect तब तक करके रखिए जिस दिन मैं announce करूंगा, बस उसी दिन मुझे वो सारे doubt आप लोग send कीजिए common doubt निकाल के मैं यहाँ पे सारे doubt solve कराऊंगा, तो बे फिकर रही है एक एक question कराके दूँगा, लेकिन बच्चो थोड़ा सा time दीजे, धीरे धीरे ही हम सारे यह question cover कर लेंगे ठीक है, चलिए, तो आज की class यहीं खतम करते है, next class में मिलते है 3.2 के साथ 3.2 में आपको question number second, third और fourth करना है ठीक है, second, third और fourth करना है, दीक है उपर क्या नहीं हो, उससे आपको मतलब नहीं है बस जो मैंने सिखाया, आपको वो पैचानना है कि line parallel है या line intersected है या line coincident आप मुझे ये पैचान के लिए हो ठीक है इन तीनों बोश्रों में आप मुझे parallel line समानतर रहा intersected line ठीक है intersected line ये पैचानो प्रतिशिर इन तीनों गोश्रों मुझे ये पैचान के लिए हो उसके उपर क्या लिखा हो, वो छोड़ो दो ठीक है, वो मैं करवा दो दो ठीक है, फिलाद आपको parallel प्रतिशिर, यानि, intersected और प्रतिशिर, समानतर प्रतिशिर, समपाति ये तीनों में को पैचान के लिखो, ठीक है, वाकि इसके बाद फिर हम लोग आगे बढ़ेंगे, और फिर एक नए चीज के लिए हम लोग आगे बढ़ेंगे, ठीक है, चलिए अजो करते हैं लिए